दोस्तों, आज आप सभी को सिखाने वाले हैं एक फ़ोन पे नंबर से दूसरे के फ़ोन पे नंबर पे Money transfer kaise किया जाता है, यानी पैसा ट्रांसफ़र कैसे किया जाता है। इस वीडियो में आपको पूरी कंप्लीट जानकारी हम स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को शुरू से ले करके एंड तक जरूर देखें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन कर लें। उसके बाद देखेंगे इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। अब यहाँ पे ऊपर में देखेंगे लिखा रहेगा ट्रांसफ़र मनी, उसका नीचे देखेंगे बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलेगा, जैसे टू मोबाइल नंबर रहेगा लिखा, टू बैंक यूपीआई आईडी लिखा रहेगा, टू सेल्फ अकाउंट और उसका बगल में रहेगा चेक बैलेंस। अब आपको एक फ़ोन पे नंबर से दूसरे के फ़ोन पे नंबर पे आपको Money transfer करना है, यानी पैसा ट्रांसफ़र करना है। तो यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा, लिखा रहेगा टू मोबाइल नंबर, तो आपको इसी पे एक बार आपको क्लिक कर देना है। जब इस पे आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। अब देखेंगे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा, सर्च का ऑप्शन मिलेगा, तो इसी पे एक बार आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ नीचे में क्लिक करके यहाँ से कीपैड को चेंज कर लेना है और ऊपर में जो आपको मोबाइल नंबर जो है डायल कर देना है। देखिए हमको जिस मोबाइल नंबर पे जो है Money transfer करना था, यानी फ़ोन पे नंबर पे Money transfer करना था, वो मोबाइल नंबर यहाँ पे हम डायल कर दिए। इसमें आपको हम दो चीज़ जरूरत चीज़ बताएंगे। सबसे पहली चीज़ आपको हम बताएंगे कि सबसे पहले आपको इसमें चेक करना है कि इस नंबर से फ़ोन पे है या नहीं है। दूसरी चीज़, आपको जिस बंदे के पास आपको पैसा भेजना है यानी Money transfer करना है, उस बंदे से पूछ लेना है कि नंबर सही है या गलत है, उसके बाद ही जो है आपको इसमें पैसा ट्रांसफ़र करना है। अब देखिए हम मोबाइल नंबर डायल किए और यहाँ पे देखिए उसका नाम शो कर रहा है, तो वो सही है, इसी पे एक बार हम क्लिक करते हैं। उसके बाद देखेंगे नीचे में लिखा रहेगा इंटर अमाउंट और चट, इस पे एक बार हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ से आपको नीचे में क्लिक करके आपको कीपैड यहाँ से चेंज कर लेना है। अब जितना आपको पैसा भेजना है सिंपल यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको डायल करना है। जैसे हमको एक रुपया भेजना है तो एक, एक हम यहाँ पे लिख दिए हैं। अब देखिए उसका नाम लिख रहा है, देखिए यहाँ पे उसका नाम लिख रहा है। इसका बगल में देखेंगे लिखा रहेगा पे, तो पे पे एक बार आपको क्लिक करना है। अब थोड़ा सा वेट करना है। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है इंटर यूपीआई आईडी, यहाँ पे हम अपना यूपीआई आईडी को डाल देते हैं। चलिए और यहाँ पे इस पे एक बार हम क्लिक कर देते हैं। अब देखिए लिख रहा है कनेक्टिंग सिक्योरली। अब देखिए जो इसके पास पैसा चला गया है। इस प्रकार से जो है कि आप एक फ़ोन पे नंबर से दूसरे के फ़ोन पे नंबर पे आप Money transfer कर सकते हैं। तो मुझे विश्वास है आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से एक फ़ोन पे नंबर से दूसरे के फ़ोन पे नंबर पे Money transfer किया जाता है। से आपका मन में सवाल होगा तो comment बॉक्स में comment करके हमसे पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।